Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज मैं इस वीडियो को बहुत ही इंपॉर्टेंट कहने वाला हूं, क्योंकि बहुत ही कम बच्चे होंगे जिन्होंने इस तरह के प्रश्नों को पहले सॉल्व किया होगा। अगर इस तरीके का प्रश्न आपके एग्जाम में आ जाए तो आपको क्या करना है, वही इंपॉर्टेंट क्लास है आपकी ये, ठीक है। जो बच्चे जीडी की तैयारी कर रहे हैं, मान लीजिए एक तरह से आपको बहुत अच्छी जानकारी मिलने वाली है, तो पूरा वीडियो देखना है आपको। प्रश्न में यहां पर मैं देखूंगा दस है, बारह है, सोलह है, साठ है, बीच में चौरासी है, नौ है, क्वेश्चन मार्क है, अड़सठ है, तेरह है, तिरपन है, ठीक है। अब देखिए मुझे क्या करना है, मुझे कुछ ऐसा करना है कि बीच में जो संख्या है चौरासी ये कैसे आई, कुछ ऐसा करना है कि ये चौरासी मिल जाए, कुछ ऐसा करना है ये अड़सठ मिल जाए और यहां का ये मिसिंग नंबर भी मिल जाए, ठीक है। देखिए दस है, मैं क्या करूं, दस का वर्ग कर दूं, कितना होता है भाई दस का वर्ग सौ। इस वर्ग को मैंने किया और इसको मैं घटा देता हूं सोलह को, सौ में से सोलह घटाऊंगा चौरासी आएगा बिल्कुल। इसका वर्ग किया, इसको घटाया, अब इसका वर्ग करूं, बारह का वर्ग करूंगा कितना होता है भाई एक सौ चौवालीस। इसका वर्ग किया, इसको घटाया, इसका वर्ग करूंगा, इसको घटाऊंगा, तो एक सौ चौवालीस में से अगर मैं साठ को घटा दूं तब भी कितना होगा, चौरासी होगा, ठीक है। अब वही तरीका यहां पर करना कि इसका वर्ग करूं, इसे घटा दूं, तो नौ का वर्ग करूंगा इक्यासी होता है, और इसको घटा दूंगा, तेरह को घटा दूंगा तो अड़सठ हो जाएगा, जो कि यहां दिया गया है। क्लियर है। अब यहां का वर्ग करूं और इसे घटा दूं, तो मैं यहां पर कोई संख्या जब मुझे पास नहीं है तो मैं x का वर्ग करूंगा और मुझे लास्ट में क्या प्राप्त होगा, अड़सठ। इसका वर्ग करके इसको घटाने के बाद मुझे अड़सठ ही तो प्राप्त होगा, ठीक है। तो मुझे प्राप्त हो रहा है जैसे कि अड़सठ, ठीक है। अब मैं अड़सठ को और इस तिरपन को जोड़ लेता हूं, घटा नहीं रहा अभी मैं क्योंकि मुझे x का मान नहीं पता, घटा नहीं रहा, जोड़ लेता हूं, तो तिरपन जोड़ लूंगा, अड़सठ में तिरपन जोड़ूंगा एक सौ इक्कीस हो जाएगा, तो एक सौ इक्कीस हो गया दोनों को जोड़ने के बाद। तो इसका मतलब क्या है, एक सौ इक्कीस क्या होता है भाई, ग्यारह का स्क्वायर, तो इसका मतलब यहां पर क्या आएगा भाई, ग्यारह आएगा। तो मैं ग्यारह का स्क्वायर करूंगा, तिरपन को घटा दूंगा, तो x की जगह मैं क्या लूं, ग्यारह, ग्यारह का स्क्वायर होता है एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस में से घटा दूंगा तिरपन को, ठीक है, एक सौ इक्कीस में से तिरपन को घटा दूंगा, क्या बचेगा भाई, अड़सठ ही तो बचेगा ये वाला। तो ये वाली संख्या पता लगी कौन सी है, ग्यारह है, ग्यारह आपके प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है, ग्यारह, ठीक है। ऑप्शन नहीं दिए गए हैं इस वीडियो के किसी भी प्रश्न में ऑप्शन नहीं है, पहले बता रहा हूं किसी भी प्रश्न में ऑप्शन नहीं है, तो प्रश्न आपको खुद से करने हैं, ठीक है। ग्यारह आपके प्रश्न का सही जवाब है। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, बहुत ही बढ़िया क्लास है, प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, कुछ अजीब सी आकृति आपको ट्रायंगल में दी गई है, कोई बात नहीं। मिसिंग नंबर हमारा ये रहा, ये वाली संख्या पता करनी है क्या आएगा यहां पे, ठीक है, ये वाली संख्या। तो लॉजिक बनाते हुए चलते हैं। हमारे पास क्या है, बारह है, बारह, ये वाला बारह, बारह में मैं क्या करूं, इस तीन को जोड़ूं और ये जो तीन है इसका स्क्वायर कर दूं तो कितना होगा भाई, मेरे पास ये बारह है प्लस तीन का स्क्वायर नौ हो जाएगा, और बारह में नौ जोड़ दूंगा मैं तो बारह में नौ जोड़ दूंगा इक्कीस हो जाएगा, और मेरे पास यहां पर ये इक्कीस दिया गया ऊपर। तो मैंने ये वाला रिलेशन बना लिया। अब मैं बनाता हूं ये वाला रिलेशन, ठीक है, इन दोनों का यहां पर रिलेशन बनाऊंगा, क्या आएगा, ठीक है दोस्तों। अब देखिए प्रश्न को ध्यान से देखिएगा, छह है मेरे पास, छह ले लिया मैंने, यहां पर तीन लिया था, स्क्वायर किया, तो यहां पर मैं तीन लेके स्क्वायर कर दूं तो मेरे पास ये छह है प्लस तीन का स्क्वायर नौ आ जाएगा, और छह में नौ जोड़ दूंगा तो कितना पंद्रह, और यहां पर मुझे कितना दिया गया है पंद्रह दिया गया है। समझ में आ गई बात, किसी को कोई प्रश्न में समस्या तो नहीं है? बहुत ही बढ़िया क्लास है दोस्तों, किसी को भी यहां कोई समस्या नहीं होने वाली, ठीक है। प्रश्न को ध्यान से देखेंगे। अब आगे चलते हैं, यहां पर आ जाइए। चलिए मैंने यहां पर तो करके देख लिया, अब मैं यहां पर आऊंगा तो क्वेश्चन मार्क पहले इस तरफ से सॉल्व कर लेता हूं। चार है, चार लूंगा प्लस इस पांच को लूंगा, बीच वाली संख्या को स्क्वायर करूंगा। भाई मैंने बीच वाली संख्या का दोनों जगह स्क्वायर किया तो यहां पर भी बीच वाली संख्या का स्क्वायर करूंगा। तो चार है, पांच का स्क्वायर पच्चीस, अब चार में पच्चीस जोड़ूंगा तो उनतीस हो जाएगा, और ऊपर उनतीस ही दिया गया है, बिल्कुल सही है, उनतीस दिया गया। अब देखिए यहां पर कोई संख्या होगी, मैं उसे एक्स ले लेता हूं, प्लस पांच का स्क्वायर करूंगा पच्चीस। अब एक्स में अब पच्चीस को जोड़ने के बाद कितना होना चाहिए भाई, छत्तीस होना चाहिए, ठीक है, छत्तीस होना चाहिए। तो पच्चीस में मैं कितना जोड़ूं कि छत्तीस हो जाए, तो पच्चीस में ग्यारह जोड़ूंगा तो छत्तीस होगा कि नहीं होगा, ग्यारह और पच्चीस छत्तीस होता है, तो कितना जोड़ूंगा, ग्यारह जोड़ूंगा, तो यहां पर आपकी ग्यारह आ जाएगा। यही आपका सही जवाब है, ठीक है, बात क्लियर हो गई। अब देखेंगे हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है फोर इंटू फोर का क्वेश्चन है, फोर इंटू फोर का सिमेट्री आपके पास, और ये रहा आपका क्वेश्चन मार्क। यहां पर कौन सी संख्या आएगी ये आपको बताना है, ठीक है। तो प्रश्न में कहीं पर ऐसा तो दिया नहीं गया है कि बड़ी संख्या हो हम उस तरह प्रश्न को सॉल्व किए, ऐसा कोई लॉजिक आपको नजर नहीं आ रहा। लेकिन यहां पर जब क्वेश्चन मार्क है तो मैं प्रश्न को ऐसे ही सॉल्व करूं, ठीक है, एक नॉर्मली तरीके से। तो ऐसे सॉल्व करूंगा मैं, तो मैं क्या करूं दोस्तों, पांच है, पांच ले लिया, पांच में से इस दो को अगर मैं घटा देता हूं तो कितना बचेगा भाई, तीन बचेगा ये वाला, ठीक है। पांच में से दो को घटा दिया तीन, ठीक है। अब पांच में से इस दो को घटाया है मैंने, और पांच में इस दो को ही जोड़ दूं, पांच में इस दो को ही जोड़ दूं तो मेरे पास कितना मिल जाएगा, सात मिल जाएगा। पहले घटा दिया फिर एक बार जोड़ दिया। अब मेरे पास छह है, छह में से तीन को घटा दूं तो मेरे पास तीन मिल गया ये वाला। और छह में से मैंने तीन को घटाया, छह में मैं तीन को ही जोड़ दूंगा तो मुझे नौ मिल जाएगा ये वाला। उसी तरीके से मैं चार में से एक घटा दूं, चार में से एक घटा दूं तीन मिल जाएगा मुझे ये वाला। एक घटाया है चार में से तो मैं एक को ही जोड़ दूं चार में तो पांच मिल जाएगा ये वाला।
आठ में से एक घटा दूं, आठ में से एक घटा दूंगा सात मिलेगा ये वाला, और आठ में एक ही जोड़ दूंगा तो मुझे क्या मिल जाएगा, नौ मिल जाएगा। आंसर मेरा नौ आ गया। भाई देखिए जिस संख्या को हम घटा रहे हैं उसी को जोड़ रहे हैं, जिसको यहां घटाया उसी को यहां जोड़ा, जिसको यहां घटाया उसी को जोड़ा, जिसको घटाएंगे उसी को जोड़ेंगे। नौ हमारे प्रश्न का सही जवाब है, क्वेश्चन मार्क की जगह पे नौ आ जाएगा। बात क्लियर हो गई। अब देखेंगे हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है थ्री इंटू फोर का है, लेकिन नीचे की तरफ बड़ी संख्या इस बार दी गई है, तो हिंट हमें मिल गया कि प्रश्न को नीचे की तरफ ही सॉल्व करना है। अब नीचे की तरफ सॉल्व तो करना है, लेकिन क्वेश्चन मार्क मेरा ये रहा, ठीक है, क्वेश्चन मार्क मेरा कहां पर है, ये वाला है। अब मैं देखिए पहली संख्या से सीधी तीसरी संख्या में गुना कर दूं, जैसे कि सात का गुना मैं तीसरी संख्या में कर दे रहा हूं, तीन में कर दिया तो कितना हो जाएगा, सात त्रिक का इक्कीस हो जाएगा, ये हो जाएगा इक्कीस, इक्कीस हो गया, दोनों का गुना इक्कीस हो गया। इक्कीस में मैं क्या करूं, इस बीच वाली संख्या को आठ को जोड़ दे रहा हूं, इक्कीस में आठ जोड़ दूंगा तो उनतीस हो जाएगा, और नीचे क्या है उनतीस ही है, बिल्कुल सही। अब पहली संख्या का तीसरी के गुना यहां भी कर दो, चार गुना तीन, चार गुना तीन कितना होगा बारह, बारह में क्या करेंगे, ये बीच वाली संख्या जोड़ देंगे भाई सात को, तो बारह में सात जोड़ दूंगा ये हो जाएगा उन्नीस, उन्नीस दिया गया बिल्कुल सही। यहां पर भी वही करेंगे, पांच का गुना इसमें कर देंगे, तो पांच का गुना कर दूंगा मैं क्वेश्चन मार्क में, मतलब एक्स में, ठीक है, गुना कर दूंगा एक्स में, बराबर कितना आएगा भाई इकतीस आएगा। भाई इकतीस क्यों आएगा, देखिए मैं यहां पर क्या करूंगा, पांच का गुना इसमें करूंगा, फिर इसको जोड़ूंगा, फिर मेरा कितना आएगा इकतीस आएगा, यही तो है। तो पांच का गुना करूंगा मैं एक्स में, फिर मैं क्या करूंगा छह को जोड़ूंगा, छह को जोड़ूंगा तो कितना आएगा भाई मेरा इकतीस आएगा, ठीक है, छह को जोड़ूंगा, अब प्रश्न सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। ये मेरा कितना हो जाएगा फाइव एक्स बराबर ये छह है, बराबर के इधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, तो छह इधर आके माइनस, तो इकतीस में से छह घटा दो कितना बचेगा, इकतीस में से छह घटा देंगे पच्चीस बचेगा, पच्चीस। अब देखिए ये पांच इधर है गुने में है, इधर आके पांच बटे में आ जाएगा, तो पांच से पच्चीस पांच बार में कट जाएगा, एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एक्स की वैल्यू पांच आ जाएगी। इसका मतलब यहां क्या आएगा पांच आएगा, तो पांच का गुना पांच से करो पच्चीस, पच्चीस में छह जोड़ो इकतीस, तो यहां क्वेश्चन मार्क की जगह पांच आ गया, ये आपका सही जवाब। अब देखेंगे हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है आपका बारह है, नौ है, तीन दस, अठहत्तर, साठ, चौबीस, क्वेश्चन मार्क। भाई क्या होगा इस बार इस प्रश्न में, कुछ समझ में आ रहा है? देखिए मैं आपको बता दूं, मेरे पास ये नीचे संख्या अठहत्तर है, ठीक है, अठहत्तर में मैं छह से डिवाइड दूं कितनी बार में जाएगा, छह से अठहत्तर को कटाऊंगा तेरह बार में जाएगा, ठीक है, तेरह में से एक घटाया तो बारह मिला।
साठ है इस बार, साठ में भी छह से डिवाइड करूं दस बार जाएगा, दस में से एक घटाया तो नौ मिलेगा। देखिए अठहत्तर में छह से डिवाइड दिया तेरह बार गया, तेरह में से घटाया बारह, मतलब अठहत्तर के ऊपर वाली संख्या मिलेगी। उसी तरीके से साठ को भी डिवाइड किया छह से दस आया, एक घटाया तो साठ के ऊपर वाली संख्या मिलेगी। अब चौबीस है, अब चौबीस है, चौबीस को भी छह से घटाएंगे, छह चौक के चौबीस चार बार में जाएगा, इसमें से भी एक घटा देंगे तो तीन आ जाएगा, तीन ऊपर वाली संख्या मतलब मिल गई। ठीक है, अब यहां पर कौन सी संख्या होगी, यहां पर कौन सी संख्या होगी, एक्स होगी, उसमें भी मैं छह से डिवाइड करूंगा तो मेरे पास कितना आएगा, यहां दस है ना तो यहां ग्यारह आएगा, उसमें से एक माइनस करने पे दस मिलेगा। आएगा कि नहीं आएगा? बिल्कुल क्लियर है। तो छह का गुना कर दो भैया ग्यारह से, तो छह का गुना ग्यारह से कर दूं, ग्यारह छह के छियासठ हो जाएगा। कितना हो जाएगा, छियासठ। तो इसका मतलब छियासठ में छह से डिवाइड करेंगे ग्यारह बार जाएगा और उसमें से घटा देंगे तो दस मिलेगा आपको ये वाला। तो इसका मतलब क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सी संख्या आएगी, छियासठ आएगी। छियासठ आपके प्रश्न का सही जवाब है। बात क्लियर हो गई। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, चार बॉर्डर हैं, बीच में है दो सौ तीस, चार बॉर्डर हैं, बीच में है एक सौ दस, चार बॉर्डर हैं, बीच में कौन सी संख्या आएगी ये बताना है। ठीक है, दो सौ तीस लाना है बीच में। तो मेरे पास जो बाहर की चारों संख्या है दो सौ तीस तक मैं कैसे पहुंचूं, मैं क्या करूंगा, चारों संख्याओं को वर्ग कर लेता हूं। पहली संख्या मेरे पास नौ है तो नौ का वर्ग करूं इक्यासी होगा, आठ है आठ का वर्ग करूं चौसठ होगा, सात का वर्ग करूं उनचास होगा और छह का वर्ग करूं तो छत्तीस होगा। अब सभी को जोड़ दूं, एक और चार पांच, पांच और नौ चौदह, चौदह में छह जोड़ूंगा बीस, बीस का जीरो कैरी का दो आएगा। ठीक है, कैरी का दो इधर लिख देता हूं, कैरी का दो। ठीक है, आठ और छह चौदह, चौदह और चार अठारह, अठारह तीन इक्कीस, इक्कीस में दो जोड़ देंगे तेईस, दो सौ तीस आ गया ये वाला। ठीक है, कैसे आया, बाहर वाली बॉर्डर वाली चारों संख्याओं का वर्ग करके जोड़ा। यहां पर भी वही करेंगे, छह का वर्ग करेंगे भाई छत्तीस, सात का वर्ग करेंगे उनचास, तीन का वर्ग करेंगे, तीन का वर्ग करेंगे भाई नौ, चार का वर्ग करेंगे सोलह। जोड़ना है सभी को, छह और नौ पंद्रह, पंद्रह में नौ जोड़ूंगा चौबीस, चौबीस में छह जोड़ूंगा तीस का जीरो, कैरी का तीन आ जाएगा इस बार तीन, तीन और चार सात, सात और एक आठ, आठ में तीन जोड़ दो ग्यारह, एक सौ दस आया, एक सौ दस ही दिया गया, बिल्कुल सही है। यहां पर ही वही करो, नौ है तो नौ का स्क्वायर इक्यासी, छह का स्क्वायर छत्तीस, पांच का स्क्वायर पच्चीस, चार का स्क्वायर सोलह, जोड़ दो सभी को, एक और छह सात, सात पांच बारह, बारह छह अठारह, अठारह का आठ, कैरी का वन, आठ और तीन ग्यारह, ग्यारह दो तेरह, चौदह और एक पंद्रह, ये आ गया आपका एक सौ अट्ठावन। तो यहां पर क्या आएगा भाई, एक सौ अट्ठावन आ जाएगा, ये आपका सही जवाब हो गया। बात क्लियर हुई। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है पंद्रह दस पांच नौ चौंतीस सात छह आठ क्वेश्चन मार्क। इसमें क्या लॉजिक लग रहा है मैं आपको बता दूं, जैसे कि आपको करना क्या है, मेरे पास जैसे कि यहां पर 10 है, ठीक है, ये 7 है, 9 है। जो बच्चे पहली बार देख रहे हैं ना इस तरह के प्रश्नों को, उनको बहुत कठिन लग रहा होगा, पता नहीं क्या हो रहा है। 10 और 9 को जोड़ो 19, 19 में 8 को जोड़ो 27, ठीक है, और 27 में जोड़ो 7 को तो कितना हो गया, 34 हो गया ये वाला। तो मैंने क्या काम किया है, इन चारों संख्याओं को मैंने जोड़ लिया, बीच वाली संख्या मुझको मिलेगी 34, ठीक है, बीच वाली मिल गई। अब मैं क्या करूं, बाहर वालियों को संख्याओं को जोड़ूंगा। बात क्लियर है, मुझे बीच वाली संख्या 34 मिल गई, इन सभी संख्याओं से मुझे बीच वाली संख्या 34 मिल गई है, कोई दिक्कत नहीं है किसी को भी। अब मैं क्या करूं, बाहर वाली संख्याओं को जोड़ूं, 15 और 5 20, 20 और इसको जोड़ूंगा और फिर इसको भी जोड़ूंगा, ये चारों आपस में जोड़ूंगा, ठीक है। तो 5 और 15 20, 20 में 6 जोड़ दूंगा 26, और 26 हो गया। अब यहां पर मैं 26 में कितना जोड़ूं कि 34 मेरा बन जाए, तो 26 में मैं कितना जोड़ूंगा भाई, 8 जोड़ूंगा तो मेरे पास 34 बन जाएगा। मतलब इन दोनों संख्याओं को जोड़ने के बाद चारों को 34 और फिर ये बाहर वाली कोने वाली संख्याओं को जोड़ने के बाद भी 34, तो मेरे पास यहां पर कौन सी संख्या आएगी, 8 आ जाएगी, तभी तो 34 बनेगा। 8 आपके प्रश्न का सही जवाब है। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है 134 बराबर 84, 178 बराबर 78, 190 बराबर 40, 290 बराबर क्या। ऐसे प्रश्न में तो स्टूडेंट फंस ही जाता है, समझो नहीं समझ में आता, क्योंकि 134 से 84 बना भी लेगा, लेकिन 178 से फिर 178 कैसे बनेगा, यही फंस जाता है। मैं बता रहा हूं क्या हो रहा है। 134 है ना, इस 134 में से इस 84 को आप घटा दो, घटा दिया 50, 50 बचेगा, क्लियर है। 178 में से 78 घटा दो, 178 में से मैं इस 78 को घटा दूंगा 100 बचेगा। 190 में से 40 घटा दो, 190 में से 40 घटा दूंगा 150 बचेगा। भाई 50, 100, 150, इस बार कितना 200, सीरीज को समझ में आई 200। यहां कितना है मेरे पास 290 है, कितना घटा दूं क्या 200 बचे, 90 घटा दूंगा 200 बचेगा। तो क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आ जाएगा, 90 आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा। इस तरीके के प्रश्न में आप फंस जाते, मुझे पक्का पता है, और कितने बच्चे कर पाते मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।